लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ veg pulao की रेसिपी। बहुत ही आसान है इसे बनाना, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान ट्रिक बताऊँगा मैं आपको। और ये हम कढ़ाई में बना लेंगे तो इसे और भी आसान कर दूँगा मैं। हम कुकर में तो जनरली बनाते हैं, लेकिन आज हम इसे कढ़ाई में बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। सबसे पहले हम यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है मैंने, आप नॉर्मल कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे हम घी यूज़ करेंगे, क्योंकि घी जब पुलाव में डलता है तो एक अलग ही टेस्ट आता है। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी से एक अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने जीरा ऐड कर दिया है। जीरे को अच्छे से तड़काना है हमें, जब तक जीरा तड़क ना जाए तब तक हमें उसे तड़काना है। और फिर ये कुछ मसाले ऐड करने हैं, इलायची, बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा। तो यहाँ पे दो से तीन आप हरी इलायची ज़रूर ले लें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और अब इन मसालों को भी हम अच्छे से तड़का लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक प्याज मीडियम साइज़ की स्लाइस प्याज काट के ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे स्लाइस प्याज प्याज ही लेनी है हमें। और अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये कुछ काजू ले लिए हैं मैंने, तो हम इसे भी प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज हम अच्छे से फ्राई करेंगे और काजू भी साथ साथ में फ्राई होते जाएंगे। तो देख सकते हैं आप प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो यहाँ पे मैं इसमें मटर ऐड कर दूंगा। तो अभी ठंड का सीज़न है, हरे मटर आ रहे हैं तो आप वही यूज़ करें, अदरवाइज़ आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। और यहाँ पे हम इसे एक से दो मिनट सौते करेंगे। और ये गाजर ऐड कर लिए। वेजिटेबल आप अपनी पसंद की कोई भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे मटर, गाजर और ये पनीर, इन्हीं वेजिटेबल का यूज़ कर रहा हूँ। आप और भी अपनी पसंद के वेजिटेबल ले सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक दो मिनट हम इसे सौते करेंगे। मैं यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना भूल गया था, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ऐड कर रहा हूँ और ये दो चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर रहा हूँ। आप इसे पहले ही ऐड कर लीजिएगा जब प्याज अच्छे से फ्राई हो जाएगी। मैं भूल गया था इसलिए मैं अभी इसे ऐड कर रहा हूँ। फ़र्क कुछ भी नहीं पड़ेगा दोस्तों, ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और थोड़ा सा ऑयल मैंने और डाल दिया है और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा हमारा, पक जाएगा हमारा पेस्ट और साथ में हमारे वेजिटेबल भी पकेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे एक दो से तीन हरी मिर्च काट के ऐड कर दी है। इससे बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा और फ्लेवर भी आएगा। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हम इसे और पकाएंगे।
और यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब ये हैं बासमती राइस, ये फुल राइस हैं। मैंने इसे वॉश करके रख दिया था और 10 से 15 मिनट के लिए पानी में भिगो के रखा था। तो यहाँ पे हम राइस को ऐड कर देंगे। ध्यान रखें कि राइस को बहुत हल्के हाथ से वॉश करें और जब ऐड करें तब भी बहुत हल्के हाथ से करें, राइस हमारे टूटने नहीं चाहिए। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। और ये जो पनीर है ये फ्राई कर लिया था मैंने, तो ये फ्राई पनीर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। कुछ नहीं, थोड़े से तेल में पनीर को मैंने फ्राई कर लिया था, तो वही पनीर मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक गिलास मैंने राइस लिया था, तो डेढ़ गिलास मैं पानी ऐड करूँगा। तो ये रेशियो आप बिल्कुल याद रखें, जितना भी राइस लें उसका डेढ़ गुना पानी ऐड करेंगे। और ये स्वाद अनुसार मैं इसमें नमक डाल रहा हूँ। तो यहाँ पे डेढ़ गिलास मैंने पानी ऐड किया है और स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। इससे हमारे राइस बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा आगे चल के। तो ये देखिए थोड़ी देर हो चुकी है, पाँच से सात मिनट बाद पानी पूरा सूख गया है। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल कम कर देंगे और इसे एक से दो मिनट और ढक के हम पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और अब हम खोल के देखेंगे तो ये देखिए राइस हमारे और अच्छे से पकने लगे हैं। इसे हम वापस से बंद कर देंगे और अब क्या करेंगे, हम इसके नीचे एक तवा लगाएंगे। तो आपके पास जो भी रोटी वाला तवा हो आप उसे रखें और फिर इसको रख दें और गैस की फ्लेम को मीडियम आंच से लो के बीच में सेट कर दें। इससे क्या होगा कि ये हल्की हल्की आंच में पकेगा और हमारे राइस जलेंगे नहीं। और अब क्या करें कि पानी जब आपको लगे कि सूख रहा है तो इसमें हल्का हल्का पानी का आप किंचा मार दें। तो थोड़ा थोड़ा पानी आप इसमें हल्का सा छिड़क दें और वापस से इसे ढक के पकने रख दें। आप देखिएगा कि आपके राइस जो हैं बिल्कुल खिले खिले बनेंगे और बहुत ही यमी लगेंगे, बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी उसमें से। तो हल्का हल्का मैंने यहाँ पे पानी इसके ऊपर छिड़क दिया है और अब इसे वापस से मैंने ढक के रख दिया है पकने के लिए। तो पाँच मिनट हम इसे और पकाएंगे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं पूरा राइस हमारा बन चुका है और देखिए राइस कितना खिला खिला बना है, बिल्कुल एक एक राइस अलग अलग है। वेजिटेबल्स भी हमारे पूरे जैसे थे ग्रीन वैसे ही हैं, अच्छे कलर आ रहे हैं इसमें, फ्लेवर भी है। तो देखा आपने कितनी आसान है इसे बनाना, बहुत ही यमी लगता है ये। एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। देख सकते हैं आप काजू भी दिख रहे हैं, पनीर भी हमारा जैसा भी दिख रहा है और ये मटर गाजर सभी वेजिटेबल्स दिख रहे हैं। आप पसंद के अपने वेजिटेबल्स ऐड करिएगा। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। जब भी नेक्स्ट वीडियो डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।